स्वागत है दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य, आप देख रहे हैं tech C S H official YouTube channel. आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे, अगर आप भी pmgdisha का काम सीएससी के थ्रू कर रहे हैं और ऐसे में दोस्तों आप अपने स्टूडेंट्स का मेल वेरिफिकेशन नहीं कर पा रहे हैं, ओटीपी प्रॉब्लम्स जो हमें देखने को मिल रही है, इस समस्या का दोस्तों हम किस तरह से निराकरण करेंगे, आज की इस वीडियो में हम कम्प्लीटली आपको जानकारी देने वाले हैं। तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो एंड वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम दोस्तों यहाँ पर अपना सेंटर का लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन बटन पर हम क्लिक करेंगे और जो भी आपका सेंटर लॉगिन का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड है आप उसे फिलअप करें एंड लॉगिन पर क्लिक करें। इसके बाद आपको सामने दोस्तों कुछ इस तरह से ऑप्शंस खुलेंगे और यहाँ पर हमें स्टूडेंट्स पर जाकर व्यू ऑल स्टूडेंट्स कर लेना होता है। और अब यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारे सामने जितने भी स्टूडेंट्स हैं लगभग सभी का मेल वेरिफिकेशन कंप्लीट है। कुछ मेल वेरिफिकेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नहीं हुआ है और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके सामने क्रॉस लगा हुआ है एंड इसके बाद में सेकंड जो हमारे स्टूडेंट है उसके सामने भी क्रॉस लगा हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर हमारे पास कई बच्चे हैं जिन्हें मेल वेरिफिकेशन करना अभी पेंडिंग में है। चलिए सपोज हम यहाँ पर इस स्टूडेंट्स का ले लेते हैं। तो हम यहाँ पर सिंपली इस पर्टिकुलर स्टूडेंट्स का लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड से लॉगिन करना होता है। उसके बाद में जो भी आगे की प्रोसेस होती है मेल वेरिफिकेशन की वो वहाँ से कंप्लीट होती है। तो अभी हम यहाँ पर दोस्तों इस पर्टिकुलर स्टूडेंट्स को लेकर के इसका लॉगिन करते हैं। तो हम यहाँ पे की पर क्लिक करेंगे and are you sure you reset your password this student, तो हम यहाँ पर ओके कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें इस स्टूडेंट्स का पासवर्ड एंड यूज़र आईडी मिल जाएगा। अब हमें दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में या नेक्स्ट स्टेप आप कह सकते हैं, नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे अब करना यह है कि ये जो pmgdisha है हमें इस लिंक को दोबारा से हमें दूसरे टैब में ओपन करना होगा और दूसरे टैब में ओपन कर लेने के बाद में हम इस स्टूडेंट का लॉगिन करेंगे। तो हमने यहाँ पर फर्स्ट टैब में इसे लॉगिन करके ऑलरेडी रखा है हमारा सेंटर लॉगिन, इसलिए यहाँ पर दोबारा से लॉगिन हो गया है। अब हम यहाँ पे जाएंगे, इसे लॉग आउट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे दोस्तों दोबारा से लॉगिन करना होता है। जैसा आप सभी को पता है कि हम किसी भी स्टूडेंट को जब लॉगिन करते हैं तो हमें आ, उसका user ID and password fill up करना होता है। तो हम यहाँ से यूज़र आईडी लेंगे एंड पासवर्ड लेंगे हम यहाँ पर और इसे भी हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे एंड लॉगिन बटन पर हम क्लिक कर देंगे। अब आपको दोस्तों यहाँ पर देखना ये रहेगा कि ये जो स्टूडेंट है उसका जो करंट पासवर्ड है उसे हमें यहाँ पर दोस्तों फिलअप करना होगा, जो कि हमारे पास में यहाँ पर ये रहा। ठीक है, हम इसे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो पेस्ट नहीं होता है तो हम यहाँ पर ये जो कॉपी पेस्ट प्रो है हम इसे इनेबल कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। न्यू पासवर्ड पर दोस्तों आप अपना नया पासवर्ड बना देंगे, यानी कि इस स्टूडेंट का नया पासवर्ड बनाने के लिए आपको दोस्तों कैपिटल लेटर भी लेना होगा, स्मॉल लेटर भी लेना होगा एंड न्यूमेरिकल नंबर्स भी लेने होंगे और स्पेशल कैरेक्टर्स का भी आपको यूज़ करना होगा, तब जाकर के आप ये पासवर्ड जो है क्रिएट कर पाएंगे। तो हम यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ पर हम चेंज पर क्लिक कर देंगे। चेंज पर आप जैसे क्लिक कर लेते हैं तो password change successfully please login का हमें ग्रीन कलर में मैसेज शो कर देता है।
जिस स्टूडेंट का हमने पासवर्ड अभी रीसेट किया था उस स्टूडेंट को हमने यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर हम I agree पर क्लिक कर लेंगे एंड इसके बाद में इस पर ओके करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट हमें pmgdisha का एक मेल सेट करके ऑलरेडी मिलता है। अब हमें यहाँ पर करना ये रहेगा, हम यहाँ पर एडिट प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर हमें ये जो मेल अपडेट का हमें ऑप्शन इनेबल हो जाता है, यहाँ पर हम मेल अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दोस्तों करना ये होगा कि आपको एक न्यू जीमेल आईडी इनकी क्रिएट करनी होगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे क्रिएट जीमेल अकाउंट एंड यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा क्रिएट एन अकाउंट, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों ये जो भी स्टूडेंट है उसका आप नाम पे नाम लिखेंगे, ठीक है, जैसे यहाँ पे सतू, ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम यूज़र नेम लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास में मोबाइल नहीं है, ओटीपी वगैरह का लफड़ा रहता है, तो यहाँ पे, पे use my current email address पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो भी मेल आपने ऑलरेडी क्रिएट कर रखे हैं उस मेल आईडी को आप यहाँ पे एंटर कर दें तो आपका जो ओटीपी है वो मोबाइल में ना आते हुए आपको मेल पर रिसीव हो जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ये जो है एक सिलेक्ट कर लिया है, इस तरह से हमें, ठीक है, हम ये वाला मेल सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड इसके बाद में ये जो भी हम पासवर्ड बनाना चाहें वो बना हम सकते हैं। हम यहाँ पर पासवर्ड बना देते हैं, ठीक है। इसके बाद में हम यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको जो भी मेल आईडी डालना हो रिकवरी के लिए वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद में आप यहाँ पर उसका डीओ भी डालेंगे, ठीक है। एंड इसके बाद में यहाँ पर मेल फीमेल जो भी है वो आप यहाँ पे कर लेंगे, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद में यहाँ पर दोस्तों I agree पे क्लिक कर देना है और इसके बाद में आपको यहाँ पे जो भी ऑप्शंस मिले नो थैंक्स कर दिए। और इसके बाद में हम यहाँ पे एस जहाँ पर जो जो भी आप ईमेल आईडी क्रिएट कर लेते हो वो अकाउंट जो है सिंपली लॉगिन हो जाता है। आपको यहाँ पे ऐसे क्लिक करना है एंड यहाँ पर ये जो आपको मेल आईडी दिख रही है जो कि भी आपने बनाए हैं इसे आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर इसे पेस्ट कर देना है। इसके बाद में आप सेव चेंज पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आप देखेंगे स्टूडेंट सेव्ड सक्सेसफुली, ठीक है। तो हमने दोस्तों इस चैनल के एक वीडियो में आपको बताया था किस तरह से आप मल्टीपल ईमेल आईडीज़ को क्रिएट करके आप जो है अपना pmgdisha में मेल जो है पुट कर लेते हैं और आपको ओटीपी भी रिसीव हो जाता है। तो बहुत ही सिंपल एंड ईजी प्रोसेस था दोस्तों इस वीडियो का। तो यहाँ पर दोस्तों अभी फ़िलहाल हो ये रहा है कि pmgdisha बहुत ही स्ट्रिक्ट हो गया है। तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलर उस व्यक्ति का मेल आपको क्रिएट करना होगा उस स्टूडेंट को, यानी कि आपको सिखाना होता है कि आप मेल किस तरह से सेंड कर सकते हैं, सीसी क्या होता है, बीसीसी क्या होता है, उन सबका आपको यूज़ होना सिखाना होता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर काफ़ी सारे जो मेल प्रोवाइडर्स कंपनियाँ जो हैं, जैसे जीमेल है, याहू है, इसके बाद में आउटलुक है माइक्रोसॉफ्ट का, इसके बाद दोस्तों और भी कई सारी कंपनियां हैं जो कि मेल प्रोवाइड कराती है। हमने सभी का ईमेल्स दोस्तों यहाँ पर यानी कि डोमेन नेम चेक किया तो बहुत ही आ, कम जो कंपनीज़ हैं उनके डोमेन यहाँ पे एक्सेप्ट किए गए pmgdisha पोर्टल पर। तो जैसे दोस्तों यहाँ पर at the rate Gmail dot com आपका यूज़ हो जाएगा, at the rate Outlook dot com use हो जाएगा, at the rate Yahoo dot com आपका यूज़ हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमने कई कंपनीज़ को चेक किया है, मेल उनके डोमेन नेम चेक किया है यहाँ पर पुट करके, तो कई कंपनीज़ का यहाँ पर नेम डोमेन नेम जो है एक्सेप्ट नहीं किया गया है। तो दोस्तों हम आपको रिकमेंडेड करेंगे आप सिंपली जो है pmgdisha प्रोग्राम से अगर आप जुड़ रहे हो तो आपको एक स्टूडेंट का पर्टिकुलर स्टूडेंट का आपको मेल क्रिएट करना ही होगा। मेल क्रिएट करके दोस्तों ने सीखा है सी सी यानी कार्बन कॉपी किस तरह से यूज़ होता है, कहाँ काम आता है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी कहाँ पर काम आता है, तो ये उन्हें दोस्तों सिखाना भी होता है, तो आप उन्हें सिखाइए भी। लेकिन अगर आपको शॉर्टकट तरीका चाहिए तो अभी इसका कोई शॉर्टकट नहीं आया है, क्योंकि pmgdisha दोस्तों बहुत ही स्ट्रिक्ट हो गया है। पहले दोस्तों ये होता था कि हमारे पास में जो भी एक ओरिजिनल मेल आईडी होती थी, जैसे कि हमारे पास में जे सातु फोर डबल एट, ठीक है, तो ये हमारे पास में मेल आईडी हमारी ये ओरिजिनल मेल आईडी हो जाती है। और अब हम यहाँ पर जो है यहाँ पर इस मेल आईडी को यहाँ पर डाल देते थे J S T U four double eight, ठीक है, एंड इसके बाद जनरेटर पर क्लिक करते थे। तो यहाँ पर जैसे हम दोस्तों जनरेट पर क्लिक करते हैं तो हमें इस जो हमारी ओरिजिनल मेल आईडी है इससे रिलेटेड हमें दोस्तों काफ़ी सारी हमें डुप्लीकेट्स मेल आईडी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती थी, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या है दोस्तों, ये जो हमारी मेल आईडी जो मेन है, ठीक है, ये मेल आईडी हम यहाँ पर डाल देते थे pmgdisha के पोर्टल पर, और pmgdisha पोर्टल पर जब डाल देते थे दोस्तों यहाँ पर, तो यहाँ पर दोस्तों जो भी ओटीपी जो है डिलीवर्ड होता था वो हमें यहाँ पर ओरिजिनल मेल पर हमें शो कर देता था, ठीक है। तो ये होता था पहले, और अब दोस्तों यहाँ पर अब ये हो रहा है कि जो भी मेल एड्रेस से हम यहाँ पर दोस्तों सेंड करेंगे pmgdisha को मेल जब हम सेंड करते हैं, जो कि go ahead at the rate P M G Disha dot in, उस मेल आईडी पर जब हम यहाँ पर सेंड करते हैं तो अब हमें दोस्तों उसी मेल आईडी पर हमें दोस्तों रिटर्न, जैसे हम इस मेल एड्रेस से हम यहाँ पर दोस्तों सेंड करेंगे इस pmgdisha गो हेड को हम यहाँ पर मेल सेंड करते हैं ओटीपी के लिए, यानी कि वेरीफाई मेल हम जब यहाँ पर लिख देते हैं तो हमें दोस्तों इसी मेल पर हमें दोस्तों रिटर्न जो है ओटीपी आता है, ठीक है। तो ये एक चेंजेस कर दिए गए हैं। इससे ये होता है दोस्तों कि जो भी हम यहाँ पर क्लोन जो भी मेल आईडी बना लेते हैं इस पर मेल ना सेंड करते हुए वो अब ये कर रहे हैं कि जो भी ओरिजिनल मेल से आप सेंड करते हैं उसी पर वो जो है डिलीवर करेंगे, इन पर वो डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों एक जो हमने बात आपको बता दी है कि pmgdisha स्ट्रिक हो गया, तो अब आपको पर्टिकुलर आपको हर एक स्टूडेंट की मेल आईडी इसी तरह से क्रिएट कर लेनी है। एंड इसके बाद दोस्तों आप जब भी मेल आईडी को यहाँ पे इस तरह से वेरीफाई कर लेते हैं, जैसे कि हमारे पास में ये जो स्टूडेंट है हमने जैसे जस्ट अभी इसकी मेल आईडी जो क्रिएट की है, तो हमें दोस्तों इस मेल आईडी को कॉपी करना है। कॉपी कर लेने के बाद में आपको स्टूडेंट की प्रोफाइल पर जाना है, यहाँ पर आपको देख लेना है, यहाँ पर आपको एडिट प्रोफाइल पर जैसे क्लिक करेंगे ये आपका ऑप्शन जो इनेबल हो जाएगा। यहाँ पर आपको इस मेल आईडी को पेस्ट कर देना है, सेव कर देना है। अब इसके अंदर दोस्तों आपने जो मेल आईडी स्टूडेंट की क्रिएट की है इसके मेल सेक्शन पर आपको चले जाना है। मेल सेक्शन पर जाने जाने के बाद में आपको यहाँ पर दोस्तों कंपोज का ऑप्शन मिलता है।
कंपोज पर दोस्तों आप जैसे क्लिक कर लेते हैं, इसके बाद में हमें दोस्तों यहाँ पे जो स्टूडेंट प्रोफाइल पर हम जाते हैं, डैशबोर्ड पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक मेल एड्रेस देखने को मिलेगा। इस मेल एड्रेस को आपको कॉपी करना है एंड स्टूडेंट के जो मेल हमने ओपन किया हुआ है उस पर जाएंगे और यहाँ पे टू पर हम यहाँ पे दोस्तों इसे पेस्ट कर देंगे, यानी कि हमें go ahead at the rate P M G Disha dot in पर हमें दोस्तों मेल करना होगा। मेल हमें ये करना है वेरीफाई मेल। वेरीफाई मेल पर अब दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे इसे हम कॉपी करते हैं एंड यहाँ पर इसे पेस्ट करना है एंड दोबारा से आपको यहीं पर दोस्तों इसे पेस्ट कर देना है एंड इसके बाद में आपको दोस्तों सेंड पर क्लिक कर देना है। सेंड पर आप जैसे ही क्लिक कर लेते हैं आपको दोबारा से स्टूडेंट के प्रोफाइल पे जाना है। यहाँ पर आपको एक अपडेट ईमेल का लिंक देखने को मिलता है, इस बटन पर हमें क्लिक करना है एंड सेव चेंज पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हमें वेरीफाई पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर इंटर ओटीपी का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। हमें दोस्तों स्टूडेंट का जो मेल हमने क्रिएट किया हुआ है हमें वहीं पर चले जाना है। अब यहाँ पर आपको दोस्तों थोड़ा वेट करना है। आपको यहाँ पर pmgdisha का मेल का ओटीपी जो है डिलीवर्ड होगा। जैसे कि हमारे केस में हमारा pmgdisha की ओर से मेल आ चुका है, यानी कि ओटीपी आ चुका है। तो हमें दोस्तों अब ओटीपी जो है इस तरह से लिखा हुआ देखने को मिलता है, जैसे zero one two eight five one. तो आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि email ID has been successful verified. ठीक है, अब हम यहाँ पर दोस्तों करते क्या है, इससे हम लॉग आउट क्लिक करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करेंगे। हमें यहाँ पर सेंटर लॉगिन कर लेना है। हम यहाँ पे चेक करते हैं कि हमने जिस स्टूडेंट का मेल आईडी वेरीफाई किया हुआ है वो उसका मेल आईडी के सामने जो सक्सेसफुल राइट आइकन जो है वो आया है या नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमने इस स्टूडेंट का जो है मेल वेरीफाई किया हुआ है, तो इसके सामने जस्ट ईमेल वेरीफाई के आगे टिक लग चुका है ग्रीन कलर का। तो आप दोस्तों इस तरह से जो है आप अपने स्टूडेंट्स का one by one mail ID को जो है वेरीफाई कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को दोस्तों जरूर लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।